जय हिन दोस्तों, OROP to revision area table से संबंदित बड़ी अच्छी खबर है, बता दें कि पहले PCDA ने एक हिंट दी थी कि OROP table 10 दिन में prepare की जा सकती है, की जाएगी और अब बिलकुल खबर पक्की हो गई है जब करनल नौदीब सिंग सहाब ने tweet कर इसकी जानकारी दी, क्या है पूरी खबर इस वीडियो में देखने वाले हैं, सबसे पहले तो बता दें करनल नौदीब सिंग सहाब एकदम सटीक खबर देते हैं और अच्छी पकड़ रखते हैं PCDA और CGDA में, तो सबसे पहले तो मैं जानकारी दे दू, तो OROP to revision 2019 से pending था, जो करनल सहाब है, इन्होंने क्या जानकारी दी है, इन्होंने जानकारी दी है, सर रिवाइज टेबल आर बिंग प्रिपेर्ड, रिवाइज टेबल प्रिपेर्ड हो चुकी है, दा गॉर्वर्मेंट लेटर फार ग्रांड ओफ एरियर विद इफेक्ट फ्राम 2019, इस इस पेक्टेट टू इसूर बिफोर मिड से दिसंबर, यानि कि 2019 से जो बाकी ये बकाया है, वो गॉर्वर्मेंट लेटर इसू कर सकती है, क्योंकि एरियर टेबल प्रिपेर्ड की जा चुकी है, और इसके बाद एक और टूइट किया है, दूसरे करनल साहब हैं, करनल पर्दमा मन साहब हैं, और इन्होंने भी मेजर मेजर नौदीब सिंग साहब का टूइट की जानकारी दिया, उन्होंने कहा है, कि मेजर नौदीब सिंग अबाउट OROP, दर रिवाइज टेबल आर बिंग प्रिपेर्ड एंड गॉर्मेंट लेटर फार ग्रांट आफ एरियर विद इफेक्ट फ्राम 2019, एक्सपेक्टेड इसू फ्राम बिफोर मिड दिसंबर यानि 15 दिसंबर से पहले पहले लेटर इसू कर सकती है, क्योंकि टेबल जब तयार है, तो लेटर इसू करने में सरकार को दिक्कत नहीं होनी चाहिए, दूसरी बात है, कई लोग इस पर कह रहे हैं, बिल्कुल सकीक निउज है, इस पर पता दे, क्यों एरियर इसू करने वाली है, गवर्मेंट इसके दो रीजन है, बड़े रीजन, एक तो कंटेम्ट आप कोट होने वाला है, जो की सुप्रीम कोट के दो बार एक्स्टेंशन मिलने के बाद भी अगर इन्होंने औरोपी एरियर इसू नहीं किया, इस पर कोई क पारणों से ये जल्द ही इस पर कोई फैसला ले सकते हैं, पंदरा दिसंबर इस पर लास्ट डेट है, जो सुप्रीम कोट ने तीन महिने का एक्स्टेंशन दिया था, ये थी जानकारी, इस वीडियो में इतना ही, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल सब्सा टाइम मिलती रहे, थैंक यू, जैहिन